तो वहीं T20 World Cup में Team India ने जबरदस्त वापसी की है। Afghanistan को हराने के बाद अब भारत ने स्कॉटलैंड पर भी बड़ी जीत हासिल की है। दो धमाकेदार जीत के बाद Team India का net run rate भी बेहतर हो गया है। ऐसे में अब सेमीफाइनल की उम्मीद फिर से जगने लगी है। लेकिन क्या ये रास्ता इसका आसान हो सकता है, इसको समझना बेहद जरूरी है। Team India ने स्कॉटलैंड को सिर्फ पिचासी रनों पर ऑल आउट कर दिया था। भारत को न्यूजीलैंड के net run rate से आगे निकलने के लिए इस टारगेट को छप्पन बॉल में Afghanistan के net run rate से आगे निकल करके तिरालीस बॉल में टारगेट को पार करना था। Team India ने ऐसा ही किया और सिर्फ सात ओवर के अंतर में ही कर लिया। Team India की स्कॉटलैंड पर इस जीत के साथ ग्रुप टू की पॉइंट टेबल में तीसरे नंबर पर Team India पहुंच गई है। खास बात यह है कि भारत का net run rate अब Afghanistan न्यूजीलैंड से भी बेहतर हो गया है। यानी अगर सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए net run rate पर बात आती है तब Team India को काफी फायदा हो सकता है। Afghanistan और स्कॉटलैंड पर जबरदस्त जीत के साथ भारत के चार पॉइंट्स हो गए हैं, जबकि उसका net run rate plus one point six one nine हो गया है। भारत का net run rate अब ग्रुप टू में सबसे बेस्ट है, हालांकि वो अभी भी तीसरे नंबर पर ही है। साथ ही पॉइंट के मामले में न्यूजीलैंड से दो पॉइंट पीछे है। अब अगर Team India को सेमीफाइनल में पहुंचना है तो उसे नामीबिया को भी बड़े अंतर से हराना होगा, लेकिन इसके साथ ही न्यूजीलैंड को भी अपना मुकाबला हारना होगा। अगर Afghanistan किसी भी तरह न्यूजीलैंड को हरा देती है तो Team India को net run rate के जरिए एक बड़ी मदद मिल सकती है। यानी कि अब भी सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीद क्रिकेट टीम की बाकी है। और टी ट्वेंटी में जिस तरह से Team India पिछले दो मैचों में प्रदर्शन कर रही है, उससे उम्मीद है कि जल्द ही सेमीफाइनल में Team India जगह बना सकती है।